अस्सलाम वालेकुम friends, आज मैं आपके साथ कच्चे आम की बहुत ही बेहतरीन तरीके से चटनी बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी, जो बहुत ही मज़ेदार चटपटा बनके तैयार होता है। और इसे हम मिक्सर में पीसेंगे फिर भी इसका टेस्ट टेक्सचर बिल्कुल सिलबट्टे वाला बनके तैयार होगा। तो उसके लिए यहाँ पे तीन बड़े आम को अच्छे से पहले वॉश कर लिया है और इन्हें ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है इसे जितना बारीक हो सकता है आप कट कर लें। ये बहुत सिंपल तरीके से बनती है, इसमें ज़्यादा चीज़ें नहीं जाता है, तभी हमें आम का पूरा अच्छे से इस चटनी में फ्लेवर मिलता है। तो ये आम ज़्यादा थे तो मैंने आधा यहाँ पे डाल दिया है और इसको दो से तीन पल्स चला के मिक्स करते हुए ऐसे ही दरदरा सा पीस लेंगे। ये देखिए ऐसा कूटा कूटा सा पीसा है हमने। तो इसको निकाल लेते हैं और जो बाकी आम है उसको डाल के हम मिक्स करते हुए दो से तीन पल्स चला लेंगे। यहाँ पे पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो ये एकदम बहुत ज़्यादा बारीक हो जाएगा और जैसा हमें चटनी चाहिए वैसा नहीं मिल पाएगा। तो ये देखिए जैसे चॉपर में डाल के हम चॉप्ड करते हैं, ये बिल्कुल वैसे ही कुटा कुटा सा पिस गया है। तो ये सारा हमने निकाल लिया है यहाँ पे। और अब इसी में हम मिक्सर में डाल देंगे। एक जो बड़ा पॉट गार्लिक का, लहसुन का होता है, वो ले लिया है। ये पंद्रह से बीस क्लोव होगा और यहाँ चार से पाँच सूखी मिर्चें ले लेंगे। ये यहाँ पे आम थोड़ा ज़्यादा था इसीलिए मैंने मिर्चों को थोड़ा ज़्यादा लिया है। आप जिस हिसाब से आम लें उस हिसाब से मिर्चों की क्वांटिटी रखें। इसको डायरेक्ट हम मिक्सर में डाल देंगे और यहीं पे ही हम नमक डाल देंगे ताकि पिसने में भी आसानी हो। तो इसमें हम एक से डेढ़ टीस्पून जो पिंक हिमालयन सॉल्ट या सेंधा नमक होता है वो डाल देंगे और इसमें बिना पानी डाले बस एक से दो बार चला देंगे। तो देखिए क्रश हो गया है। तो बस इसको ऐसे ही रखना है और इसमें हम जो हमने आम को निकाला है डाल देते हैं। और सारा आम डालने के बाद इसे हम एक बार स्पून से अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे थोड़ा अच्छे से मिक्स करने पे जब इसे एक से दो बार अभी हम पीसेंगे तो बहुत अच्छे से सारी चीज़ें आपस में मिल जाएंगी। अगर आपका ना पिस जाए तो बस एक से दो टेबल स्पून ही पानी डालें, मैंने बिल्कुल नहीं डाला है। और यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे तरीके से पिस के तैयार हो गया है, बिल्कुल बारीक नहीं हुआ है। तो हमें ऐसे ही चाहिए। वैसे तो ये सिलबट्टे पे पीसा जाता है, पहले आम को थोड़ा सा क्रश करके सिलबट्टे पे उसको आगे कर देते हैं, फिर चटनी को थोड़ा मोटा-मोटा पीस के और आपस में सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो इसको ऐसे ही खड़ा-खड़ा थोड़ा रखना होता है। तो हमने सेम टू सेम बिल्कुल मिक्सर में सिलबट्टे जैसा पीस के तैयार किया है। ये देखने में तो एकदम वैसा लग ही रहा है, इसका टेस्ट भी इसकी वजह से एकदम ज़बरदस्त हो जाता है। और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ डालेंगे सरसों का तेल। अगर आपको पसंद हो तो ज़रूर डालें, क्योंकि ये इससे इसका टेस्ट एकदम बढ़ जाता है। और इसे हम थोड़ा अच्छे से मिक्स कर देते हैं।
और बहुत ही ज़बरदस्त बन के चटनी तैयार हुआ है। ये अपने टेक्सचर की वजह से इसका टेस्ट एकदम बढ़ जाता है। आप इसे सादे चावलों से भी अच्छे से खा सकते हैं, चाहे रोटी पराठे से, दाल चावल से, ये बहुत अच्छा लगता है। इसे आप किसी ग्लास जार में करके फ्रीज़ में रख दें तो आराम से एक हफ़्ता आप खा सकते हैं। तो आप भी Kacche Aamkichutney इसी ट्रिक के साथ बनाएं और इन्जॉय करें और अपना फीडबैक देना कमेंट बॉक्स में ना भूलें। और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ वीडियोस के लिए आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट भी किया करें। Thanks for watching.